दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि निव्रातरी के जो दिन होते हैं अपने आप में ही बेहत खास और सुखद होते हैं क्योंकि यह अपने आप में ही सिदिन बतायAfterpling जाते हैं और बस यही कारण है कि बहुझ सारी लोग इन दिनों पर खास साथनाओ को करते हैं जिससे उन्हें अलग-अलग सिद्धियों की प्राप्ती होती है बलकि ऐसा कहा जाता है कि जो कोई भी व्यक्ति नवरात्री में साधना संपन करता है या कोई भी विशेश मंतर का जाप करता है तो उसके जीवन से हर प्रकार के कष्ट निश्चित ही दूर हो जाते हैं लेकिन दोस्तों बहुत सारी लोगों के लिए ये संभव नहीं हो पाता है कि नवरात्री में साधना कर पाएं मंतर का जाप कर पाएं लेकिन ऐसे में कुछ खास चीज़ों को भी अगर नवरात्री में प्राप्त कर लिया जाए तो यह भी अपने आप में सिद्ध बताया जाता है तो आज के इस वीडियो में कुछ ऐसी जानकारी के बारे में हम आपको बताएंगे जो बिलकुल नवरात्री में ही की जाती है और यह कुछ ऐसी खास चीज़े हैं कि अगर इन्हें आप प्राप्त कर लेते हैं तो चारों दिशाओं से धन की वर्षा तो होती ही है बलकि शत आप लाब उठा सकते हैं तो सबसे पहले दोस्तों वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में ओम नमस्षिवाय हर हर महादेव वश्य लिखते जिससे भगवान शिव की किरपा आप पर हमेशा ही बनी रहे तो दोस्तों अब आपको बता दें कि जिस प्रकार पीपल व्रि से जुड़ी हुई जो साधनाय होती हैं या कोई खास प्रयोग होते हैं वे बड़े ही जादा तीवर होते हैं जो कभी भी खाली नहीं जाते हैं केवल तंत्र में ही भगवान नर्सिंग की साधनाय की जाती हैं और उनसे जुड़े हुए प्रयोग भी बताय जाते हैं तो द में कोई ऐसी इच्छा हैं जो काफी लंबे समय से पूर्ण हो ही नहीं पारही है तो आपको केवल इतना करना है कि एक पीला रूमाल ले लेना है पीले रूमाल के साथ आपको एक हलदी की गाठ और एक कमल गटे का बीज लेना है उसके साथ आपको एक 5 रुपे का 10 रुपे का 1 रुपे का कोई भी सिक्का आप ले सकते हैं अपने उपर से 50 बार इसे उतारना है और अपनी कोई भी इच्छा बोलते हुए यह सभी चीजे पीले रुमाल में रखकर गूलर विक्ष पर बांध कर आपको आ जानी है और यह कहकर आना है कि हे भग प्रे नवरातरी में आपको करना है चाहे कोई भी इच्छा हो किसी भी चीज़ को आप अपनी और आकरशित करना चाहते हो ते बड़ा ही ज्यादा खास नवरातरी पर किया जाने वाला प्रयोग है फीक इसी प्रकार अगर गूलर विक्ष के जो फल होते हैं इन्हें नवरा प्राप्त करने के बाद माता लक्षमी को चड़ाने के बाद एक घी का दीपक आपको जला देना है ये प्रयोग उन लोगों के लिए है जिनके जीवन में धन की समस्याएं होती है नोकरी उनको प्राप्त नहीं हो पाती है या फिर जितना भी वैकारे करते हैं कोई भी कारे दिन वहीं पर रखे रहने चाहिए और अगले दिन इन फलों को लाल कपड़े में बांद कर तिजोरी में अगर रखा जाता है तो इससे हर प्रकार की नेगेटिविटी तुरंथी समाप्त होती है और उस तिजोरी में माता लक्षमी का वास हो जाता है लेकिन इस बात का आपक पीर्ड की जड़ में इन्हें रखा जा सकता है और वहां से जिस गूलर विर्ख्ष के पास से आप फल लाए थे वहीं से आपको फिर इन फल को रखने के बाद उसकी एक जड़ भी निकाल लेनी है और उसके बाद स्थाई रूप से अपनी तिजोरी में गूलर विर्ख्ष जाते हैं उनसे बस वे धन कमाता ही चला जाता है यह इतना ज़्यादा खास प्रयोग है कि अगर नवरात्री पर जो कोई भी व्यक्ति इस प्रयोग को कर लेता है तो उसके जीवन में कभी भी धन की समस्या नहीं आती हैं बलकि उसके जीवन में ऐसे योग बन जाते हैं कि स्थाई रूट से माता लक्षमी की प्राप्ति कर लेता है और जैसा कि हमने पिछले वीडियो में भी आपको बताया है कि स्थाई लक्षमी जिस व्यक्ति के पास होती है उसी के पास संपूर्ण सुख की प्राप्ति होती है जैसा कि मातलक्षमी को चंचला देवी कहा गया है यानि कि बहुत ही जादा चंचल है और कई प्रकार की लक्षमी होती है जैसे कई लोगों के पास धन होता है लेकिन उनके पास संतान सुख नहीं होता है कई लोगों के पास संतान होती है तो उनके पास धन सुख नहीं होता है यानि कि हर एक व्यक्ति के पास किसी ना किसी लक्षमी की कमी अवश्य ही रहती है संपूर्ण सर्व सिध्धी लक्षमी केवल उसी व्यक्ति को प्राप्त होती है जो हर प्रकार का त्याग कर हर इच्छाव को त्याग देता है तो उसके पास स्वेम ही मातालक्षमी आकरशित होती है लेकिन दोस्तों यह है जो खास प्रयोग हमने आपको बताया है इसको करके भी लाब उठाया जा सकता है और यह खास करके नवरातरी में किसी भी दिन किया जा सकता है अब दोस्तों तीसरी चीज ये है कि जो रुमाल आपने गुलर विक्ष पर बांदा था तो जब आपकी इच्छा पूर्ण हो जाती है तो उसमें आप सोर पे और मिलाकर परसाद अवश्य ही बांट दें और उस रुमाल को खोल कर नदी में प्रवाहित कर दें इस प्रकार हर नवरातरी में ये खास प्रयोग करके कोई भी इच्छा को पूर्ण करवाया जा सकता है बिल्कुल इसी प्रकार दोस्तों एक चीज और आप जान लें कि माता लक्षमी के सामने संपूर्ण नवरातरी पूरा दिन रात पूरे 24 घंटे अगर कोई भी व्यक्ति घी का दीपक गुलाब इतर उसमें डाल कर पूरे दिन जलाता है पूरे नवरातरी जलाता है तो ऐसे व्यक्ति गोभी अखंड सोभागय की प्राप्ती होती है चाहे उसके जीवन में कितना भी बड़ा दुर्भागय ही क्यों ना चल रहा हो उसका हर एक प्रकार का बटन अवश्य दबा कर रखें जिससे इसी प्रकार की खास जानकारी वाले वीडियो आपको हमेशा समय पर मिलते रहें इस खास जानकारी को अन्य लोगों के साथ भी अवश्य ही शेयर करते हैं जिससे सभी लोग इस जानकारी का लाब ठा सकें क्योंकि जब आप शेयर करत आपके बढ़ते हैं और आपके जीवन में सुख और सम्रिद्धी बढ़ती ही चली जाती है तो दोस्तों इन सभी चीजों को ध्यान रखना है तो आज के लिए केवल इतना ही अगले वीडियो में मिलेंगे ओम नमस्षिवाय हरहर महादेव